गुल्दावोदी क्रेस्थिन्थमम प्लांट जो कि बहुत सारे अभी रंगीन फूलों से हमारे गार्डन को भरने वाला है, विंटर सीजन आ चुका है और इन फूलों से हमारे गार्डन में बिल्कुल अनोखा सा ही एक अंदाज दिखने को मिलेगा, बहुत सुन्दर प्लां से एक ही गंबले के प्लांट से आपको बहुत सारे फूल मिले बंच में, और जो कि आपको इस समय करना है, ऐसा क्या काम, आप इस वीडियो में जरूर बने रहिए, बहुत हैल्फूल वीडियो होने वाला है, जिनोंने कर लिया है, बहुत अच्छी बाद, जिनोंने नहीं क आपने कसे बाइब कर सकते हैं तो पूरे वीडियो में बने रहें और एक लाइक कर दिजिएगा ताकि हमें बहुत सारे मोटिवेशन मिलता है एक लाइक से आपका एक लाइक करता है उस रशें वीडियो बनाने के लिזה कई लिए तो फ्रेंट्स जिन्होंने आपके साथ में टिप्स शेयर करूंगी जो भी गुल्दाओदी के प्लांट के साथ में मैं कर रही हूं आप लोग भी जरूर करिएगा तो अभी अक्टूबर एंड होने वाला है और आप अभी इस समय कर सकते हैं यानि कि आप नौंबर जब तक इसमें फ्लावरिंग ना आए तब तक भी आप कर सकते हैं देखिए जो मैं कर रहे हूं इसे कहते हैं पिंचिंग तो जितने भी टिप के पार्ट होते हैं तो इस तरह से आप उपर का पार् से उंग्लियों से भी नाखुन से भी कर सकते हो तो देखिए मैं आप उसके बारे में एक एक स्टेप सारा कुछ बताऊंगी तो इस पॉर्ट के साथ में देखिए मैंने रसी से बांध रखा था इस पॉर्ट में जो प्लांट है क्योंकि काफी इसकी अच्छी ग्रोथ है औ तो इसके जितने भी नीचे से एक्स्ट्रा जो भी है ब्रांचे सा रखी ना उनको मैं हटा रही हूं और जितने भी पॉर्ट में आपके नीचे से जो भी पतियां होती है एक्स्ट्रा उनको निकालना जरूरी है तो देखिए यह अलग-अलग से बहुत सारे ब्रांचे से जो प्लांट है उसका साइज देख सकते हो काफी अच्छा है healthy है और इसकी लम हैड़ी भी अच्छी है तो देखिए जहां-जहां से मैंने पहले pinching कर रखिए यह पहले कर चुक्eking मेन पिंचिंग तर्किए वहां कितनी सारी इसकी ब्रांचेस निकल आई है तो पिंचिंग करना बहुत ज़र रही होता है friends अपने पौधे में क्योंकि पिंचिंग की एक इतना important पार्ट होता है गुल्दावदी के पौधे के लिए कि जहां से आप ऐसा tip के पार्ट से पिंचिंग करते हैं तो वहीं से उसके दो साइट स तो पिंचिंग करना ज़रूरी है पिंचिंग इसी को कहते हैं कई लोग को पता नहीं होता है देखिए तो पिंचिंग अभी भी आप कर सकते हैं अभी October end होने वाला है और नॉमबर तक मतलब आपको तपता करना है जब तक इसमें कल्या ना खिले birds ना आए अगर बर्स जहां आपको दिखता है कि कलिया आ चुकी है तो आपको पिंचिंग नहीं करना है तब तक आप पिंचिंग कर सकते हैं इसके बाद में तो फिर कलिया खिल जाएंगी तो जितना पिंचिंग करेंगा फ्रेंड्स उतना अच्छा है और दूसरा important काम है गुड़ाई गुड़ाई करना बहुत जरूरी है गुड़ाई करने से जितना भी एरेशन होगा इसके रूट्स तक अच्छी तरह से एरेशन होगा और इसकी जो मिट्टी है इसकी जो भी है हलकी हो जाएगी तो देखिए मिट्टी इससे भुरबुरी होने चाहिए इसकी well-drained soil ही जो हो मिट्टी के संपर्क में आएंगे मिट्टी के कॉंटेक्ट में रहेंगे तो हम पाने डालते हैं जब तो वह क्या होता है तुसरी बत क्या होता है कि जो भी जो धूब की किरने होती है रौसनी होती है वह जड़ तक नहीं जाती है तो देखिए इस तरह के टूल होते हैं आपको बोलूंगी कि पतले वाले से करे तो अच्छा रहता है उससे कुडाई करने में और जो भी पिली-पिली पत्या है इस में खराब पत्या हो रहे हैं उनको निकालना जरूरी है हां डर्ना नहीं है कि हमारे पोदे की पत्या इस तरह से खराब हो रहे हो गया। पुरा आपस में तच रहते हैं तो पिले-पिले हो जाते हैं और बाद में जब धूप पड़ती हैं इन में तो वो क्या होते हैं तो उन सारे पत्यों को निकालना है इस समय क्योंकि इतने घने होते नहीं है तो इतने सारे पत्ते आपस में रहकर के सूप भी जाते हैं तो फिर उससे क होता कि एक पती से दूसरे पत्ते भी ऐसे खराब हो जाते हैं तो उनको निकालना भोग ज़रु रहे हैं निकाल दूगी तो पौधे बहुत ज़्यादा होते हैं तो इसलिए ऐसा काम भी जो इसमें करते रहने से थोड़ा हलका पन हो जाता है तो मैंने बहुत सारी गुलदाओदी के जो पत्तियां सुखी थी मेरी मैंने निकाल दी है तो इसलिए मुझे इतना हार्ड वर्क नहीं करना पड़ रहा है इस समय ने तो बहुत ज़्यादा करना पड़ता है क्योंकि पौधे बहुत ज़्यादा होते तो इतना सारा काम होता नहीं है साथ के साथ अगर हम निकालते जाए ना तो देखिए इसमें कम ही आपको मिले होंगे और देखिए ये इस तरह की लकड़ी होती है बांस की उसको सपोर्टिंग के लिए रखना बहुत जरुरी होता है फ्रेंड्स देखिए मैंने रसी बांद दिया है इसमें सारा साफ और नीट अन क्लीन पोधा मिलेगा आपको तो जब भी गुड़ाए करें मौर्निंग के टैमी करें तो जितने भी एक्स्ट्रा इसमें रूट के साथ नीचे से सकर बोलते हैं जो वो भी निकल रखे होते हैं तो उनका भी हमें काम नहीं है इनको निकाल दे यहां से और दूसरे में शिफ्ट भी कर सकते हैं अब दूसरे में अप लगा लें उन पोधें को और मौर्निंग में जितनी गुड़ाइ करनी है गुड़ाई मौर्निंग में करें क्योंकि दिन बर की धूप अच्छी तरह से मिल जाए इसमें, रूट तक इसके वेडियसन अच्छी तरह से हो जाए, मिट्टी सूप जाती अच्छी तरह से, और साम को इसमें डालना है खाद, देखिए साम हो चुकी है, और मैंने आपके सामने में इसको मौनिंग में गुड़ाई की थी, तो अब साम को इसमें डालूं देखिए, वर्मी कमपोस्ट और इधर है नेमखली, नेमखली और ये कटोरी में जो है, वो एपसंट सॉल्ट है, तो ये इस बार फरस्ट है, मैं वर्मी कमपोस्ट का यूज कर रही हूं अपने पौधों में, तो देखिए, ये पौधा आपके सामने में मैंने अब इसको मैं सपोर्ट दूँगी, आप बांस की जो बांस होते हैं, उनको फाड़ फाड़ के रख लिजिए, काट करके छोटे बड़े साइज में और उनका सपोर्ट अच्छी तरह से होता है, इस तरह से कोई भी लकड़ी साब सपोर्ट दे सकते हैं बौधों को, क्योंक जब इसमें कलियां खिलेंगी, ऐसे भी तो ये इसका काफी हैवी लोड हो जाता है, पौधा नीचे के तरह गिर जाता है, तो एक दो स्टिक से इस तरह से सपोर्ट देना बहुत जरूरी होता है, तो इन पौधों में दूसरी बात क्या है कि पत्ति अभी समय कीड़ों का भ लगेंगी, चीटियां क्या करती है, वो जो भी इंसेक्टिसाइड होते हैं, उसको फेलाने में हेल्प करती है, अपने साथ में उनको अंडों को ले जाती है, एक गमले से दूसरे गमले तक फेला देती है, तो देखिए ये मैं डाल रही हूँ, आप इसमें वर्मी कंपोस् आप पास में लीफ मोल्ड पत्यों की खाद है, उसको भी डाल सकते हैं, इन में से कोई भी आप एक डाल सकते हैं, या मिक्स करके डाल सकते हैं, ये सब बहुत अच्छा काम करता है, इन पौधों के लिए, और इसमें डालोंगी आप नेम खली, नेम खली, इनसेक्टि साइट का काम भी करता है, निूट्रिशन का भी काम करता है, तो बहुत अच्छा होता है पौधों के लिए, किसी भी पौधों में आप डाल सकते हैं, तो थोड़ा सा नेम खली डाल रहे हूं, आप एक साथ सब को मिक्स करके भी डाल सकते हैं, मैं डाला मैंने एपसम सॉल्ट, एपसम सॉल्ट बहुत अच्छा होता है, पौधों के लिए, इनकी ग्रोध के लिए, कोई पौधों को शौक से भाहर निकालने के लिए, तो ये इस तरह के खाद मैंने डाल दिया है, जो कि इन पौधों के लिए बहुत जरूरी है, अभी इस स से ज़्यादा आप 8 से 10 इंच के पॉट में इनको डाल सक ट्रांसफर कर सकते हैं और पानी शाम के समय में दीजिए अगर आपको लग रहा है कि मिटी सूखी है तो आप पाने डालिए उस हिसाब से अगर मिटी आपको गीली दिखती है तो पानी नहीं डालना है क्योंकि एक्स कर लिए अपने गुल्दावदी के पौदों के साथ में ये भी मुझे जरूर बताना और पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगेन